हर हर महादेव कैसा आप सभी लोग आई होप आप सभी अच्छे होगे और आप सभी को दिल से हर हर महादेव और मेरी बात की जाए तो मेरा नेम है गोपु ब्लोग और में रहने वाला हूँ हमारे गुजरात के मैसागर जिल्ले से और आज मेरी यात्रा स्टार्ट हर रही है वो भी साइकल से में जा रहा हूँ हमारे गुजरात के मैसागर जिल्ले से अमरनाथ बाबा बरफानी के करूंगा जैसे वह 51 शुक्ति पीठों में से एक अंबाजी में गुजरात में ही सापी थे अंबाजी माका मंदिर और फिर हरिद्वार केदार नास यमनोत्री गंगोत्री चारदाम फिर व्यष्णा देवी जो कट्रा में जम्मु कश्मेर उसके बाद अमारी अमणनात की आत् करेंगे बाकि देखो घर में कुछ ऐसा हाल है यहाँ पर हमारा सामन तयार हो रहा है पुजा का देखे और बाकि हमारी साइकल भी तयार है देखो मैसागर थे गुजरात से अंबाजी केदारनाच वैश्णादेवी और अमरनाच जो की 5000 किलोमीटर की आत्रा होने वाली है ठ करेंगे तो अब चलो साइकल भी पुजा करेंगे हमारी भी पुजा करेंगे फिर हम यहाँ से निकल जाएंगे करेंगे वाली है हुआ है कि अचलों यहां पर देखा हमारे गाउं मतलब घर से थोड़ी दूर वहां पर मंदिर है शिव जी का तब भी हम सब भी लोग घर वाले वहां पर जा रहे हैं फिर वहां पूजा करके फिर यह सब घर चले जाएगी वार में अपनी यत्रा स्टार्ट कर दूगा तो चलो देखो बहार मंदिर आछ फिर हामने अंदर भी पुजा कर देखे अब हम मिए पुजा कर देब्थे के ए जासे महादेव का ही मंदिर यहा पर आप इब और अब हम यहां से निकलेंगे और हमारी साइकल देखो अचलो अब तो फिर अभी देखो हम राश्टे प्या गए है यह सिंगल पट्टी जा रही है और अभी में जा रहा हूं मलेकपूर हमारा हन्मान जी का मंदिर है वहाँ पे हमारे इस एर्या में कोई भी अच्छा काम कर अब यहां से करीबन मलेकपूर रह चुका है यहां से मलेकपूर एक किलो मेटर की दूरी है और वहाँ पे देखो एक गाव है अपने कलिया पर रखी है और इन पाने भी पिला है एक काम करें पाने यहां अम भर देख डाइक मरें पिया कम लगे लोग खुल दोन अनन्या भाईया निस पादू काने से जो भाईया चिक्की पना भीच है चलो काम लाग से खाव माटे है बागी जो ठंडू बानी भी है हम वहां पर होल्ड कर देंगे ठीक है अभी हम पहुझ गए हन्मान के मंदिर वह सामने मंदिर है और वह रही सीटी बड़ी और अपनी साइकले रही अपने घर से मलेकपूर का अंतर होता है 15-17 किलो मीटर आज पास अभी हम पहुझ गए है और यहां से भी हमको और आगे कर देबन 10 किलो मीटर जाना है फिर हम वहां पर नाइट रूखने वाले हैं तभी हम अंदर जाते हैं दर्शन करने के लिए देखो अपनी साइकले रही और अंदर फुटो पाणने के लिए मना कर रही तो देखो आपको यहां समय दर्शन करा देता हूं देखो यह हन्मान जी दी थी हमको वहां पर तो यह भी पिलें मतलब स्ट्रिंग जैसे कुछ है अनर्जी मिल जाएगी ठोड़ी अभी हम वहां मलेकफूर से निकल गए थे और देखो यह आ गई हमारी मही सागर जो हमारा जिल्ला है ना मही सागर उस सही एस नदी का नाम पढ़ा है मही मतलब मैं इस रास्ते साया हूं और यह आया है मलेकपूर की तरफ और हम कल जाएंगे इसकी तरफ जाएगा मालपूर मतलब बाइपास पर जाएगा मोडसा की तरफ ठीक है अब अब भी मेरे को देखो यहां अपनी साइकल है यहां से मेरे को दो किलो मेटर पीछे जाना हो जाता है हमारा कड़ाना डेम मतलब संद्रामपूर की तरफ तो मेरा जो मामा का अगर है वह इस तरफ है दो किलो मेटर पीछे है तो हमको वापस जाना पड़ेगा ठीक है बाकि अभी पहुच जाएंगे पास मीट में तो पहुच जाएंगे ठीक है तो आज तो हमने 20 किल पहले नहाय लिया था ठीक है और नहा कर पहले अपनी साइकल मैं आपको दिखा देता हूं देखो ए हमारी साइकल जो देखो है ना अब डेको पूरा रेडियम कितना चमक रहा है ठीक है बाकि हमारी साइकल जा रही है वो तब को मैं लोगों बताना पड़ेगा देखो गुजरात के मैं इसागर जिल्ले से ठीक है बाकि आकर पहले मैंने नहाया और मामा का गार है तो सभी हम मतलब सभी लोगों ने हमने साथ बैठ कर खा पास पास तो ऐसा कुछ हमारी आज की स्टोरी थी बाकि आपको व्लोग किसा लगा ठीक है बाता देना लेकिन टाइम देख लो बारा बच कर 25 मीट हो रही है और रही अपनी साइकल तो आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लिस लाइक शेर कमेंट सब्सक्राइब ज़ है और मादेख